Welcome back students. Today's topic DAMS क्या है, कैसे हमारी सोसाइटी के लिए यूज़फुल है एंड जब DAMS का कंस्ट्रक्शन होता है तो बच्चों क्या क्या PROBLEMS आती हैं। सबसे पहले DAMS को हम स्टोर हाउस कहते हैं रिवर वाटर का। रिवर वाटर का प्रॉपर यूज़ करने के लिए हम DAMS का कंस्ट्रक्शन करते हैं रिवर के पास ताकि वाटर के फ्लो को अच्छे से रेगुलेट कर पाएँ। इज़ दैट क्लियर बच्चों? नाउ बच्चों अब हमें ये क्लियर है कि डैम होते क्या हैं। तो बच्चों DAMS को हम स्टोर हाउस कहते हैं रिवर वाटर का। तो अब ये हमारे लिए, हमारी सोसाइटी के लिए कैसे यूज़फुल है? तो सबसे पहली बात बच्चों, जो डैम वाटर होता है वो इरिगेशन में यूज़ होता है। अब कैसे यूज़ होता है? अचानक से तो उड़ के आएगा नहीं, तो काफ़ी सारी नेटवर्क ऑफ कैनाल्स यानी पाइपलाइंस के थ्रू हम डैम वाटर का यूज़ करते हैं इरिगेशन में। Is that clear? Second point बच्चों, डैम वाटर को सप्लाई किया जाता है लोगों के घरों में, टाउन्स में, सिटीज़ में through pipelines after suitable treatment. पहले सुन लो बच्चों, पूरी तरीके से वाटर को प्योर करते हैं तब उसको पाइपलाइंस के थ्रू लोगों के घरों तक पहुंचाते हैं। लास्ट थर्ड पॉइंट बच्चों, डैम वाटर से इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट होती है, हमें इलेक्ट्रिसिटी मिलती है। कैसे? हम सब जानते हैं डैम वाटर का फ्लो कितना तेज़ होता है, उससे टरबाइन मोटर हिट करती है और मूव करना स्टार्ट करती है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। ये मैंने आपको क्विक सा नॉर्मल सा एक्सप्लेनेशन दिया है, साइड में एक पिक है उसे देखो। ओके बच्चों, अब हमें ये क्लियर है कि DAMS होते क्या हैं, DAMS के USES क्या हैं, कैसे हमारे लिए, हमारी सोसाइटी के लिए वो यूज़फुल रहे। तो बच्चों अब PROBLEMS देख लेते हैं कि जब DAMS का कंस्ट्रक्शन होता है तो क्या प्रॉब्लम फेस होती है। सबसे पहले बच्चों सोशल प्रॉब्लम। तो सोशल प्रॉब्लम में हमें देखने को मिला जिस जगह पर DAMS का कंस्ट्रक्शन होना होता है वहाँ पर कुछ लोग ऑलरेडी रह रहे होते हैं, जिसकी वजह से उन लोगों को वहाँ पर हटा दिया जाता है, जिसकी वजह से वो क्या होमलेस हो जाते हैं। तो बच्चों गवर्नमेंट को इस चीज़ को नोटिस करते हुए उनको कंपनसेशन करना चाहिए, यानी इन रिटर्न कोई मनी देना चाहिए जिसकी वजह से उनकी लाइफ दोबारा से एक फ्रेश स्टार्टिंग करे। Second point is environmental problems. तो बच्चों जब DAMS का कंस्ट्रक्शन होता है, जिस जगह पे DAMS बनाना होता है तो वहाँ के प्लांट्स को भी कट किया जाता है, जिसकी वजह से हमें डेफोरेस्टेशन देखने को मिलता है, यानी वहाँ पे प्लांट्स को कट कर दिया जाता है, जिसकी वजह से लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी होता है, फ्लोरा एंड फाउना डिस्टर्ब होते हैं, वाइल्ड लाइफ साइकिल डिस्टर्ब होती है बच्चों, एनिमल्स की लाइफ भी डिस्टर्ब हो जाती है। ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। नाउ लास्ट थर्ड पॉइंट बच्चों, इकोनॉमिक प्रॉब्लम। इसमें दो अलग-अलग व्यूज़ हमें दिए गए हैं। कुछ लोग का कहना था कि जब DAMS का कंस्ट्रक्शन होता है तो उसमें huge amount of public money को स्पेंड किया जाता है, जो कि उन लोगों के हिसाब से ये गलत था। लेकिन कुछ लोगों का ये भी कहना था कि अगर DAMS को नहीं बनाया जाएगा तो रियल प्रोग्रेस कोई देखने को नहीं मिलेगी। कैसे? उससे हमें इलेक्ट्रिसिटी मिलती है, तो DAMS के बिना इलेक्ट्रिसिटी भी गई। हम वाटर रिसोर्स का मैनेजमेंट करते हैं DAMS के थ्रू, तो वाटर रिसोर्स का मैनेजमेंट भी नहीं होगा अगर DAMS नहीं होंगे तो। I hope everything get clear to you बच्चों। If you have any doubt please ask me your doubt in comment section. Like करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें।